व्हाट्सअप गाइस, मैं आपका हुडिन क्यूड स्वागत करता हूं अपने Clash on Legend के एक और नए अमेजिंग एपिसोड में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Town hall 8 से 8 के बहुत सारे अटैक स्ट्रैटेजीज के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। तो खास करके Town hall 8 वाले जो प्लेयर्स हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe कर लेना दोस्तों, क्योंकि आ-, आपको इसी तरह गेमिंग से related, clash of clan gaming से रिलेटेड और कई अदर गेमिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल को देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बिना कोई देरी के शुरू करते आज का वीडियो। तो दोस्तों Town hall 8 प्लेयर्स के लिए मैं आज लेकर आया हूँ, लेकर आया हूँ अटैक स्ट्रैटेजीज। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना हर एक स्ट्रैटेजी को समझने के लिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पहली स्ट्रैटेजी दिखा देता हूँ दोस्तों। तो पहली स्ट्रैटेजी है दोस्तों, मैं, मैं यूज़ करता हूँ, मतलब, आपको सजेस्ट करता हूँ, वो है ड्रैगन अटैक, ड्रैगन स्ट्रैटेजी। जो दोस्तों इस स्ट्रैटेजी में आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यूज़ करना है 10 ड्रैगन्स, इसके साथ आपको यूज़ करना है अर्थक्वेक स्पेल और लाइटनिंग स्पेल और रेज स्पेल। तो दोस्तों आपको इस अटैक में पहले क्या करना है, पहले आपको दोस्तों लाइटनिंग स्पेल यूज़ करके और अर्थक्वेक स्पेल यूज़ करते एयर डिफेंस को डाउन कर लेना है। Air defence down, air defence down हो, हो गए तो आपको पहले कि आपका मतलब आपको बा, आपके पास बारबेरियन किंग तो 100% होगा क्योंकि आपका Town hall 8 है, तो आपको बारबेरियन किंग छोड़ना है दोस्तों। वो क्या करेगा कि आर्चर टावर्स और हिडन टेस्ला का ध्यान खींच लेगा। तो दोस्तों आपको ऐसा कर्व्ड शेप बना के पूरे सी शेप में ड्रैगन छोड़ देना है दोस्तों। और जैसे ही ड्रैगन मतलब जैसे ही ड्रैगन क्लैन कैसल में से कुछ निकला, अगर शायद से कुछ निकल जाए क्लैन कैसल में से, तो आपको उसी टाइम ड्रैगन्स पे रेड स्पेल छोड़ देनी है दोस्तों। तो ये, ये क्या करेगा, ड्रैगन क्लैन कैसल की ट्रुप्स डाउन कर देंगे दोस्तों। और अगर क्लैन कैसल में से कुछ नहीं निकला तो आपको जब ड्रैगन्स Town hall के पास जाएंगे तो आपको रेड स्पेल डालना होगा। तो दोस्तों बढ़ते दूसरे स्ट्रैटेजी को। दूसरी स्ट्रैटेजी है दोस्तों कि हम आप use wizard and hawk strategy. तो इस स्ट्रैटेजी में आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यूज़ करना है एक golem, 6 Valkyries, 15 wizards, 2 archeries, 12 hogs, 1 healing spell, 2 rage spell and 1 poison spell. तो दोस्तों आपको पहले क्या करना है इस अटैक स्ट्रैटेजी में, आपको क्लैन कैसल के पास दो आर्चरी छोड़नी है और देखना है क्लैन कैसल में कुछ है या नहीं दोस्तों। अगर कुछ क्लैन कैसल में से निकलता है तो आपको उसे साइड में ले जा करके पॉइजन स्पेल डाल के मार देना होगा विजार्ड यूज़ करके दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना होगा, मोटर का ध्यान खींचने के लिए आपको छोड़ना होगा गोलम। उसके बाद आपको पीछे, उसके पीछे छोड़ना होगा बारबेरियन किंग। बारबेरियन की किंग के पीछे आप छोड़ दो वोल्करीज और वोल्करीज के पीछे छोड़ देना हॉक्स। और हॉक्स छोड़ने के बाद आपको जो पूरे सी शेप में विजार्ड छोड़ देने हैं। तो क्या होगा कि गोलम आर्चरी और हिडन टेस्ला और मोटर का ध्यान अपनी तरफ़ खींच लेगा। तब तक हॉक्स सब डिफेंस क्लियर तक कर देंगे दोस्तों। अगर आपको लगता है आपके हॉक की हेल्थ कम होए तो उसी टाइम आपको एक, एक हीलिंग स्पेल डालना है दोस्तों। और जैसे ही विजार्ड या वोल्करीज अंदर जाते हैं दोस्तों Town hall के पास तो उस उसी टाइम आपको उन पर रेड स्पेल डाल देनी है या फिर आप ये हॉक पर भी यूज़ कर सकते हो दोस्तों। तो ये थी हमारी strategy नंबर टू। तो बढ़ते strategy नंबर थ्री की तरफ़ से दोस्तों। तो strategy नंबर थ्री है फुल हॉग Attack strategy. तो दोस्तों इस strategy में आपको करना क्या आपको यूज़ करना है एक golem, four four Valkyries, fifteen hogs, fifteen wizards, three archeries, two healing spells, one rage spell and one poison spell. तो दोस्तों इस strategy में आपको करना क्या है कि आपके पास जो तीन आर्चर है उनको आपको क्लैन कैसल के पास छोड़ देना है दोस्तों। जैसे ही क्लैन कैसल में से कुछ निकल आएगा दोस्तों तो दोस्तों आपको उसे विजार्ड यूज़ करके डाउन कर देना है दोस्तों। पॉइजन स्पेल भी यूज़ कर करना है दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपका गोलम छोड़ देना है, उसके पीछे बारबेरियन, फिर कुछ विजार्ड छोड़ देने हैं चार पाँच, और साइड्स का सब क्लियर कर देना है। उसके बाद आपको वोल्करीज अंदर जाए सब फनल बना देना है, तो वोल्करीज सीधा अंदर जाएगी बेस में। तो बेस पे अंदर जाके वो सब क्लियर कर दे, आपके आसानी से दो तीन स्टार तो हंड्रेड परसेंट निकल आएंगे। तो दोस्तों अब बढ़ते strategy नंबर फोर की तरफ। Strategy नंबर फोर है पिक्का अटैक। तो strategy नंबर फोर पिक्का अटैक है, फुल पिक्का अटैक। ये सिर्फ एक या दो स्टार निकालने के काम आती है या फिर आपको ज़्यादा लूट चाहिए तो ये strategy काम आती है दोस्तों। इस strategy में आपको यूज़ करना है eight pekkas, one healing spell, two rage spell and one poison spell. तो दोस्तों आपको पूरे एक साइड से, मतलब एक ही जगह पर से नहीं, पूरे ऐसे सी शेप में एट पेक्का छोड़ने हैं। और जैसे ही पेक्का सब कुछ क्लियर कर देंगे तो वो जब अंदर घुसेंगे तो आपको उन पर रेड स्पेल डाल देना है। और आपको ऐसा लगता है कि वो अब मर जाने वाला, तो आपको उन पर हीलिंग स्पेल डालना है। अगर पॉइजन स्पेल यूज़ करना है तो क्लैन कैसल में से कुछ निकल आएगा और पेक्का पर सीधा अटैक करेगा, तब आप पॉइजन स्पेल का यूज़ भी कर सकते हैं दोस्तों। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट strategy की और नेक्स्ट strategy कुछ मैं अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ, ये मेरी सजेशन की लेके समझ लो। तो मैं आपको बताना चाहूँगा पी strategy में आपको यूज़ करना है एक golem, three pekkas, eleven hogs, ten wizards, two healing spell, one rage spell and one poison spell. दोस्तों इस strategy में आपको करना क्या है कि आपको पहले आ, कुछ मतलब हॉग अगर क्लैन कैसल आ तो हॉग डाल के क्लैन कैसल में के कुछ निकल आए तो उसको साइड में ले जा करके मार देना है पॉइजन स्पेल और विजार्ड यूज़ करके। तो दोस्तों आपको बाद में करना है गोलम डालने, उसके पीछे डालने आपको किंग, उसके पीछे डालना है आपको पिक्का, और पिक्का के पीछे डालने देने हैं आपको हॉग, और साइड में डाल डाल देने विजार्ड। तो और आपको हॉग को हील करने के लिए दो स्पेल यूज़ करने और आपको जब विजार्ड या फिर पिक्का अंदर घुसेंगे तो उन पर आपको रेड स्पेल यूज़ कर देना है दोस्तों। तो ये Attack strategy कुछ इस तरीके ये Attack strategy में आप दो या से तीन स्टार आसानी से निकल सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ Town hall 8 के ऐसे Attack स्ट्रेटेजीज। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताना। अगर अगर आप चैनल चैनल पर नए तो चैनल को subscribe कर लेना और बाजू वाला बेल आइकन दबाना ना भूलना दोस्तों, क्योंकि मैं इसी तरह clash of clans से रिलेटेड ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते अगले नए गेमिंग एपिसोड में।